ये जो पेड़ देख रहे हैं, यह प्राय पूरा छत्तीसगढ़ में पूरा मिलता है, जंगली क्षेत्र में, वनांचलों में। और महाराष्ट्र की तरफ़ गया था, ये ये क्या है, खुड़खेड़ा, घोटन गांव, इस साइड में मैं गया था। और चांदागढ़ के तरफ़ सोनसरी, तो वहाँ पर भी यह जंगलों में बहुत खूब मिलता है। और आयुर्वेद में इसको पूजा पाठ में भी इसका प्रयोग करते हैं, इसके बीज को, जिसको आयुर्वेद में प्रियाल कहते हैं, छत्तीसगढ़ में इसको चार पेड़ के नाम से जाना जाता है। आयुर्वेद में खूब काम आता है। मात्र दर्शन के लिए आपको इसको दिखा रहा हूँ। और इसके जो बीज को चिरौंजी के नाम से बेचा जाता है और इसके दो से तीन चार हज़ार रुपये किलो होता है इनका बीज का। मैंने दुकान में जाकर पूछ लिया है, तो इसको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, अभी गर्मी के दिनों में इसमें बौर आ जाता है, आम के बौर के समान लगता है। इसके पत्ते देखिए, वो भिलावा के पत्ते जैसे, काजू के पत्ते जैसे पत्ते होते हैं। और इसका वृक्ष बहुत बड़ा होता है, ये देखिए बहुत बड़ा है ये। और इसमें इसकी वनस्पति खाई जाती है। और इसमें इस बांदा बांदा लगा हुआ है, ये देखिए ये बांदा है ये। अब ये टूटी हड्डी पर भी काम करता है। अगर किसी के शरीर से खून निकल रहा हो तो इसके पत्ते को तोड़ करके पीस करके खिला देने से बहता हुआ रक्त को ठीक करता है। और इसके पत्ते को पीस कर टूटी हड्डी में बांध देने से इस बांधे का उसको जोड़ देता है। यह पूर्ण रूप से आजमाई गई शर्तिया प्रयोग है। तो इस तरह से मैं आपको वनस्पति दिखाया। इसको आप जो देख रहे हैं ये है जंगली जंगली प्याज। यह जंगली प्याज का पौधा है, छोटा सा इसे निकलता है, इसके अंदर प्याज जैसा गोल गोल निकलता है। जिस किसी को अगर कुल्हाड़ी से भी अगर कट गया हो, अगर आप पॉइजन का आप इंजेक्शन लगाते हो, पॉइजन लग गया हो, तो इसको क्या करें, डॉक्टर के पास जाने का उसको इसके कंद को पीस कर कुछ जगह पर लगा देने से उसको भर देता है और पॉइजन होने की सड़ने गलने नहीं देता। इसमें इतनी क्षमता है। इस औषधि को आप देख सकते हैं। यहाँ पर और भाई है, ये देखिए ये है, और यहाँ पर भी है, वो देखिए वो सामने में। फिर एक और आयुर्वेद की उच्च कोटि की औषधि दिखा रहा हूँ, जिसको क्या कहते हैं हमारी छत्तीसगढ़ी भाषा में इसको दशमूल-कंदा कहते हैं, लेकिन वो दशमूल है जिसमें दस प्रकार की औषधि मिलाया जाता है और आयुर्वेद में उसको सतावर कहा जाता है। मैं उसी सतावर को दिखा रहा हूँ। ये अपना खेत है, मैं अपने खेत में आया हूँ। ये देखिए पूरा, यह पूरा मेरा खेत है, इसमें धान बुआई हो गया है, इसमें लगा हुआ है। ये देखिए ये पूरा मेरे जंगलों के पास है और यहाँ पर वन संपदा भरमार है और आयुर्वेद के अनुसार ये बहुत उच्च कोटि की औषधियाँ मिलती है। ये देखिए, ये जो देख रहे हैं ये है, इसको पहचान कीजिएगा, ये सतावर है। इसमें से यहाँ पर कंद निकलता है, यहाँ पर ये ये है उसकी जड़ वाला, ये वाली इसमें ख़राब हो गई है और इसमें कांटे लगे हुए हैं। ये देखिए ये है सतावर, इस सतावर की महिमा अपार है, लेकिन दर्शन के लिए इसके लिए अलग से और वीडियो बनाएंगे हम। अब इसमें सफ़ेद सफ़ेद फूल लगते हैं, छोटी छोटी महीन महीन, और इसमें मटर के से छोटा, एकदम छोटा छोटा इसमें बीज आती हैं, पकने पर लाल और कच्चे में हरा, और इसका बीज पकने पर एकदम काला हो जाता है। तो आप इसको देख सकते हैं और मैं अपनी इस वीडियो को यहीं विराम देता हूँ।